आज की इस वीडियो में हम डीटेल रिव्यू करेंगे इस किट के बारे में मैंने प्रिविएस वीडियो इसके अपर बनाई थी बट कुछ लोगों ने मुझे कहा कि है है वीडियो बहुत ही ज्यादा सिंपल सा ये एको मिक्सर सर्कृट है चोटा सा एक डीजय सिस्टम भी आप इसको कह सकते हैं और ये जो है मैंने किया है हमारे इस स्टीरियो अम्प्लिफायर के साथ और इसका एक ही चैनल ऑविएसली हम यूज करेंगे क्यूंकि ये जो किट ह होती है this is the actually monokit क्योंकि एक ही microphone इसके साथ अटेच होता या एक ही आप इसके साथ input जो source होती है वो प्रवाइड कर सकते हैं और अपना जो mixing वगरा है वो कर सकते हैं वेल इसको मैंने इस वक्त सारे के सारे जो connections है वो मैंने कर दिया है इसके साथ इस वहली जो kit है amplifier की इसके स साथ और microphone भी मैंने अटेच कर दिया यह आप देख सकते हैं अभी मैं आपको सारे के सारा सेट अप जो है वो दिखाता हूं ताकि आपको idea clear हो जाए कि किस तरह से connections है वो मैंने किये वे हैं अभी फिलाल मैं system को on करता हूं circuit को on करता हूं इसके ओपर को LED status वगरा तो नहीं है बड़ यह जब on हो जाता है तो हमें idea हो जाता है amplifier की sound से के यह on इस वक हो चुक है तो भी आपको मैं अपना जो complete setup है वो दिखाता हूं जी तो guys यह है हमारा total setup आपको speaker भी नज़र आ रहा है और इसके इलावा यह मैंने इसके साथ connect कर दिया है और यह है हमारा microphone ठीक है आपक इसके से दिखाया भी था भी यहां से मैंने इसको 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 आपको थोड़ा सा noise जरूर आएगा बट वो जो noise होता है वो obviously जब हम इसको close कर देंगे कहीं पे भी proper connections करेंगे तो वो खतम हो जागा और एक चीज़ आपने दिहान में रखने है माइक्रोफून को अपने जो speaker है उसे दूर रखना है अभी भी आपको noise इसलिए भी आएगा क्योंकि इसको microphone को मैं speaker के करीब ही रख रहा हूं इसलिए तो wire आपकी obviously लंबी होती है PA system के अंदर तो आपका microphone हो आपके speaker से दूर होना चाहिए अभी मैं इसको on करता हूँ सक्राइज के सुच्च कहा इसको सर्द बाहर को आपके लिए भी आपका समुझन सो गाइज अभी मैंने माइक्रोफून को ओन नहीं किया ठीक है इसको मैं भी ओन करूंगा और उसके बाद जो है मैं यह भी सोच रहूं कि यह जो स्पीकर है मेरा सो गाइज आपने सबसे पहले तो यहां पर मैस क्रियेट हुआ है इसको एगनोर करना है और क्यूंकि जब वर्क स्टेशन पर हम काम करते हैं तो ऐसी होता है वैल इसको मैंने भी ओन नहीं किया मायक्रोफोन को इसको मैं भी ओन करता हूँ और जो मेरा ये वाला microphone है जिससे आपको मेरी अवाज इस वक्त आ रही है जो के मेरे camera का microphone है इसको मैं speaker के करीब ले जाता हूँ ताकि आपको sound का idea हो सके ठीक है तो सबसे पहले मैं इसको जो मारा speaker है output speaker उसके करीब लेके जाता हूँ मैंने ये वाला speaker connect नहीं किया हूँ मैंने एक और speaker connect किया हूँ जैसे मैंने आपको भी बताया था कि इसमें जो है हमें काफी जादा noise प्रोड्यूस होता है तो इसलिए मैंने ये वाला speaker क्योंके काफी जादा करीब हो जाएगा microphone के तो इसलिए कि मैंने इसको यूज यहां पर नहीं किया okay microphone को थोड़ा सा मैं close लेके जाता हूँ अपने speaker के और अब जो मैं बोलोगा वह आपको आपको आउटपूट होगी वो जो speaker पे मेंने वाज आ रही होगी microphone के तो आपको नदर आईगी सुनाई देगी okay microphone को मैं करने लगा हूँ on microphone on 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 hello hello folks oh आपको एडिया वोड़ा होगा अपने इसाब से आफसे लिए गरए है जैसे भी सेट्टिंग भी अपने दिखा रो हलो हलो यह आपने देका बिलिए नो यह कुछ स्वाम धुघ को इको धो भी खॕगां है ओके तो गाइज आपको आइडिया हो गया होगा कि यह वाली जो किट है किस तरह से काम करती है किस तरह से ओपरेट करती है इसको आप 12 वोल्ड से लेके 25 वोल्ड तक जो है वो इनपूट दे सकते हैं क्योंकि इसके इसके रेगुलेटर लगावा होता है 7805 तो उसके आपने ने लेनी किट बर्न आउट आपकी नहीं होती इतने राम से तो इस तरह से आप इसका जो है वो यूज कर सकते हैं अगेन आपने जो स्पीकर्स आपके होंगे उनको आपने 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 माइक्रोफून से ताकि आपको विदाउट एनी नोइस जो है वो आपुट मिल सके तो ये वारी जो किटा है मारे दरा स्टोर के उपर अबिलिबल है अगर आप वहां से इसको पर्टेस करना चाते हैं तो आप इसको पर्टेस कर सकते हैं यही ता इस वीडियो में मिलते हैं नेक्स वीडियो में गुट बाई